हेलो दोस्तों, this is Sangeeta from HomeMaker's Regime. आज हम बनाएंगे मल्टीग्रेन Cereal Bread और इसमें हमने मैदा का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है, तो ये ग्लूटन फ्री है। रियलिटी ये है कि ग्लूटन के बगैर ब्रेड बनता ही नहीं, तो हमने एक ऐसा Ingredient इसमें ऐड किया है जो ग्लूटन फ्री है लेकिन ग्लूटन का काम करता है, जैसे कि सारे Ingredient को बाइंड करना और ब्रेड को सॉफ्ट बनाना। ये ब्रेड फुल ऑफ फाइबर है जो गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा माना गया है। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कितना स्मूथली ये कट हो रहा है। ये बहुत ही सॉफ्ट बना है और साथ ही में बहुत ही अच्छा क्रंच भी है। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है। इसे मैं प्रेस करके आपको दिखा रही हूँ। इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं है, तो आपको इसे दो दिन के अंदर यूज़ करना है और फ्रिज में रखना है। ये बहुत ही टेस्टी बना है और इस टेस्ट को आपको अगर अनुभव करना है तो आप इसे बनाइएगा ज़रूर। इसे बनाना भी काफ़ी इजी है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि कोई भी टिप्स और ट्रिक्स आपके मिस ना हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस ब्रेड को बनाने के लिए सबसे पहले हम dry yeast को एक्टिवेट करने रख देंगे। मैंने यहाँ पर 15 ग्राम तीन teaspoon dry active yeast ले लिया है। एक टेबलस्पून हम इसमें शक्कर डालेंगे। अब इसमें हम वन फोर्थ कप के करीब पानी डालेंगे। चम्मच से देखेंगे तो 10 से 12 चम्मच। ये हमें यीस्ट को फर्मेंट करना है, एक्टिवेट करना है। शुगर को थोड़ा डिज़ोल्व कर लेंगे, इसलिए हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे फर्मेंट होने के लिए 15 से 20 मिनट लग सकता है। ये हमारे रूम टेम्परेचर क्लाइमेट पे डिपेंड है। इसे साइड में रखते हैं। जो इस ब्रेड को लौचिकता देगा, ग्लूटन इफ़ेक्ट, वो है Psyllium Husk, जिसे हम Isabgol के नाम से भी जानते हैं। ये constipation ठीक करने के लिए खाया जाता है। ये हर केमिस्ट के पास फार्मेसी में आपको मिल जाएगा। इस रेसिपी के लिए हमने दो tbsp Isabgol ले लिया है। इस पैक को ओपन करने के बाद एयरटाइट कंटेनर में बंद करके रखिएगा। ये देखिए सूजी की तरह होता है और पानी मिक्स करने के बाद इसका जेली जैसा टेक्सचर बन जाता है। दो tbsp Isabgol के लिए हमने आठ tbsp पानी डाला है। इसे पानी में अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। ये देखिए स्टिकी जेली जैसा ये टेक्सचर है और 10 से 15 मिनट के लिए इसे इसी तरह से सोक होने के लिए रख दीजिए। अब चलिए देखते हैं हमने कितने ग्रेन्स यूज़ किए हैं। आटा Wheat flour हमने 100 ग्राम लिया, 50 ग्राम ज्वारी का आटा, 50 ग्राम रागी।
30 ग्राम मकई का आटा। Oats हमने ले लिया है 40 ग्राम। Flax सीड हम यूज़ करेंगे, ये रोस्टेड है 20 ग्राम। suji लेंगे 10 ग्राम। 5 ग्राम मतलब एक टीस्पून। नमक लेंगे 15 ग्राम। तेल हमने लिया है 20 ग्राम या 20 ml। सारे Ingredient के मेजरमेंट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। मेलन सीड और थोड़ा सा हमने तिल ले लिया है। 200 से 250 ml पानी लेंगे। बेकिंग में माप का बहुत इम्पोर्टेंट है, मेजरमेंट करेक्ट रखिएगा। और सोक्ड Isabgol और फर्मेंटेड यीस्ट। सबसे पहले हम Flax सीड और Oats को मिक्सी से पीस कर निकाल लेंगे। हमें इसका दरदरा सा पाउडर बना लेना है। अब एक मिक्सिंग बोल में Oats और Flax सीड का ये पाउडर हम निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरह से पाउडर बनेगा। इसे थोड़ा दरदरा ही रखना है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है। और Flax सीड को हमेशा रोस्ट करके ही खाना चाहिए। हार्ट हेल्थ के लिए Flax सीड बहुत अच्छा माना गया है। अब इसमें 10 से 12 ग्राम तिल डालेंगे। तिल को हमने पीसा नहीं है, ना ही हमने मेलन सीड को पीसा है, इससे बहुत अच्छा क्रंच आता है। मेलन सीड भी हमने 10 ग्राम ले लिया है। अब जो भी पीसा हुआ ग्रेन्स है, आटा है, उसे हम मिक्स करेंगे, लेकिन हम उसे छान लेंगे, छान कर मिक्स करेंगे। ज्वारी, nachani, makai ka atta, ये सारे मार्केट में इजीली अवेलेबल है। इसी के साथ हम नमक भी डाल देंगे। छन्नी में जगह कम है, इसलिए Wheat flour आटा को मैं बाद में छान लूँगी। अगर आपको पॉसिबल है तो आटा भी आप इसी के साथ छान लीजिएगा। अब इसमें मैंने suji भी ऐड कर दिया है। ये सारा आटा मैंने क्यों छाना है, क्योंकि ये सब रेडीमेड हमने मार्केट से लाया है और मार्केट से लाया हुआ आटा हमेशा छान के लेना चाहिए और छानने से मिक्सिंग भी बहुत अच्छी तरह से होता है। तो ये देखिए, अब मैं आटा को भी छान रही हूँ। ये gehun ka atta है जो मैंने 100 ग्राम ले लिया है। अब ये सारे ड्राई Ingredient को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Gehun ka atta को आप 50 ग्राम लेके 50 ग्राम बाजरा का आटा भी ले सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे सोक्ड Isabgol. ये देखिए किस तरह से ये जम चुका है। इसमें थोड़ा पानी और मुझे डालना चाहिए था, कोई बात नहीं, ये भी चल जाएगा। अब इसे हम ये ड्राई Ingredient के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हर कण में ये अच्छे से स्प्रेड हो। इसे मिक्स करने के लिए आप 2-4 मिनट ज़रूर दीजिएगा। इसे अच्छे से मिक्स करना बहुत बहुत ज़रूरी है। ये एक बार पूरी तरह से मिक्स हो जाए, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे यीस्ट का सॉल्यूशन जो हमने एक्टिवेट करने के लिए रखा था।
ईस्ट भी हमेशा फ्रेश लीजिएगा और ईस्ट को एयरटाइट डब्बे में बंद करके फ्रिज में रखिएगा। पुराना ईस्ट हो तो उसे यूज़ ना करें। अब हम इसमें डालेंगे तेल। यहाँ पर मैंने 20 ग्राम तेल ले लिया है। तेल को भी इस ड्राई Ingredient के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ल्यूक वार्म पानी से इस आटे को लगा लेंगे। इस डो को लगाते वक्त पानी ग्रेजुअली डालिएगा, एक साथ सारा पानी नहीं डालना है और डो एकदम सॉफ्ट बनना चाहिए। मार्केट के ब्रेड में stabiliser, emulsifier, caramel colour, preservatives, bread improver, ये सारे केमिकल्स यूज़ होते हैं जिसे हम यूज़ नहीं करेंगे। मार्केट में मिलने वाला व्हीट ब्रेड या मल्टीग्रेन ब्रेड में मैदे का इस्तेमाल किया जाता है, ऐसा कहा जाता है, तभी उनका टेक्सचर अलग है। और सेम टेक्सचर अगर आपको चाहिए तो आप मैदा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। आटा, Wheat flour को आप मैदा से सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। इस डो को हमें कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए मल लेना है। ये ग्लूटेन फ्री डो है, इसलिए इसे स्मूथ करने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। हाथों में थोड़ा तेल लगा लीजिएगा और तेल लगाते हुए इसे मलते जाइए। अंगूठा का जो बेस पोर्शन है वहाँ से हमें इसे दबाते हुए, प्रेस करते हुए मलना है। खिंचाव देना चाहिए जिससे कि ये ग्लूटेन का इफ़ेक्ट देगा। ये डो एकदम स्मूथ हो जाए तब तक हम इसे मल लेंगे। 17 मिनट हो चुके हैं। फाइनली हम इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे। चारों तरफ से हमें इसे फोल्ड करना है। फोल्ड करते वक्त इसे प्रेस नहीं करना है क्योंकि हमने इसके अंदर हवा भरा है। अब हल्के हाथों से इसे हम स्मूथ कर लेंगे और एक घंटे के लिए इसे ढककर हम किसी गर्म जगह में रख देंगे। ये फिर से फूल जाएगा, साइज़ इसका थोड़ा इंक्रीज़ हो जाएगा, लेकिन नॉर्मल ब्रेड वाला साइज़ नहीं। ये आप समझ सकते हैं क्योंकि ये ग्लूटेन फ्री है। एक वीडियो क्लिप मेरा मिस हो गया, उसके लिए सॉरी। ये डो फूलने के बाद ग्रीस किया हुआ बेकिंग टिन में हमने ट्रांसफ़र किया और जिसे हमने फ्लेक्स सीड और मेलन सीड से स्प्रिंकल किया था, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसे हमने ओटीजी में बेक किया है 180 डिग्री पे 45 मिनट्स के लिए। आप अपने अवन या ओटीजी के टेम्परेचर को देखकर इसे बेक करें। आपको ये रेसिपी अगर अच्छा लगा
तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।
और सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, ताकि इसी तरह के और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।
वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू।